हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेंटर ऑफ मास और मोमेंटम में हम लोग के एक खास टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें एक प्लैंक होगा, एक पर्सन एक एंड से दूसरे एंड जाएगा, या फिर बोट होगा या फिर वेज होगा। इस वेज पे एक ब्लॉक ऊपर से नीचे स्लाइड करेगा, फिर पूछेगा कि ब्लॉक ये वेज कितना डिस्प्लेस हुआ। तो इस तरह का क्वेश्चन और भी कॉम्प्लिकेशन इसमें बनाया जा सकता है कि दो तीन पर्सन मूव करने लगे, तो इस तरह का क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड माना जाता है और जो एवरेज स्टूडेंट है उन लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम होता है इसको बनाने में। हालांकि ये क्वेश्चन NEET और IIT में काफ़ी पूछा जाता है। तो ठीक है, हम आज देखेंगे कि इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन को विद इन सेकेंड, सेकेंड में कैसे सॉल्व किया जाता है। सब आपको ट्रिक बताने वाले हैं अभी, लेकिन अभी तुरंत इस क्वेश्चन को बनाने के बजाय थोड़ा कॉन्सेप्ट आपको बता देते हैं कि इसमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट है। तो सेंटर ऑफ मास में हम लोग एक चीज पढ़ना है, displacement of centre of mass. Displacement of centre of mass, उसको डिस्प्लेसमेंट को एक्स एस लिखते हैं। Displacement of centre of mass का फॉर्मूला होता है M one S one M two S two और भी जितना पार्टिकल है सबका divided by M one plus M two. ये बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है जो कि सेंटर ऑफ मास में हम लोग को पढ़ना होता है। Displacement of centre of mass M one S one, ये सब पार्टिकल का, जैसे एम वन पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट कितना S one, M two particle का एस टू, तो ये फॉर्मूला का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। और एक चीज हम लोग को पढ़ना है कि एक्सटर्नल फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, ये सबको ही जानता है, लेकिन यहाँ सेंटर ऑफ मास लगा देंगे क्योंकि एक्सटर्नल लगाए हैं। अब यहाँ पे देखिए, समझिए, यदि एक्सटर्नल फोर्स न लगे, जीरो हो जाए, जीरो कहने वाला नहीं लगे, तो acceleration of centre of mass कितना हो जाएगा, ये भी जीरो। एक्सेलरेशन जीरो कहने का मतलब वेलोसिटी कितना, वो भी जीरो, कांस्टेंट। एक्सेलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी क्या हो गया, कांस्टेंट। सपोज कीजिए कि शुरू में वेलोसिटी जीरो था, रुका हुआ था, तो कांस्टेंट कहने का मतलब हमेशा रुका हुआ रहेगा। तो हम कहेंगे कि पार्टिकल या सिस्टम क्या रहेगा, हमेशा रेस्ट में रहेगा, तब जब एक्सटर्नल फोर्स जीरो हो। तो यहाँ देखिए कॉन्सेप्ट हम लोग क्या समझ रहे हैं कि यदि किसी पार्टिकल पे, किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स न लगे, जीरो लगे, तो उसका centre of mass, centre of mass क्या होगा, रेस्ट में होगा। इसको एग्जांपल से समझ लेते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये मेरा फिंगर है, अभी ये मूव कर रहा है, इसका ये फिंगर पार्टिकल मान लीजिए पांच पार्टिकल है, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, बीच में। जैसे सेंटर ऑफ मास आप लोग जो पढ़े हैं आपको तो आइडिया होगा कि बीच में होता है सबके, तो ये सारा पार्टिकल का सेंटर ऑफ मास बीच में पड़ता है, यहाँ पे कहीं। अब देखिए सारे उंगली को मूव कराते हैं, ये सारे उंगली को मूव करा रहे हैं, मूव कराने से सेंटर ऑफ मास अभी भी वहां है। जैसे पार्टिकल बाहर की तरफ चला गया तभी भी सेंटर ऑफ मास यही है, ये मूव करके नजदीक आ गया तभी भी सेंटर ऑफ मास यही है। अब ये बताइए इंडिविजुअल पार्टिकल तो मूव कर रहा है लेकिन सेंटर ऑफ मास कहीं नहीं जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे क्या थ्योरी बोलता है, एक्सटर्नल फोर्स न लगे यदि एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता है तो सेंटर ऑफ मास जहां है वहीं रहेगा, रेस्ट में रहेगा। तो इस केस में जो इधर से नर्व्स गया है, ये जितना नर्व्स है अंदर से जाके उसको ये फोर्स लगा रहा है, इसका मतलब ये इंटरनल फोर्स है, एक्सटर्नल नहीं है। ये इंटरनल फोर्स के कारण अंगुली का मूवमेंट हो रहा है, बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि इंटरनल फोर्स का सेंटर ऑफ मास पे कोई फर्क पड़ता नहीं है जब तक एक्सटर्नल ना लगे। तो यहाँ पे देखिए ये एक्सटर्नल फोर्स अभी लग नहीं रहा है तो सेंटर ऑफ मास क्या होना चाहिए, रेस्ट में, तो रेस्ट में है। अब यहाँ पे देखिए एक बाहर से कोई फोर्स आ रहा है लगने के लिए, इस पे एक फोर्स लग रहा है। अब ये फोर्स लग रहा है तो देखिए ये जो सेंटर ऑफ मास बीच में था वो सेंटर ऑफ मास एक जगह से दूसरे जगह जा रहा है। फिर से देखिए यहां से बाहर से एक फोर्स आके लगा तो ये मूव कर गया, मूव कर गया मतलब सेंटर ऑफ मास बीच में था और वो साथ साथ मूव कर रहा है। तो सेंटर ऑफ मास तब मूव किया जब एक्सटर्नल फोर्स लगा, और जब एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा यानी जीरो था तो सेंटर ऑफ मास क्या था, रेस्ट में था, कहीं मूव नहीं कर रहा था। तो ठीक है, अभी हम लोग एक मोटा मोटी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। यदि एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, जो कि इन सारे केस में वही हो रहा है, एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा, ये जितना भी केस है एकदम ब्लाइंडली समझ लीजिए कि कोई एक्सटर्नल फोर्स लगता नहीं है इसमें। एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा मतलब कि सेंटर ऑफ मास रेस्ट में होगा, जहां है वहीं रहेगा, उसका कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। Displacement of centre of mass कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए इस केस में। ठीक है, इसको हम एक एग्जाम्पल से समझने का कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम लोग दो सिचुएशन लेंगे। एक देखिए वो सिचुएशन है जब बोट को जमीन पे रखा हुआ है, ग्राउंड पे रखा हुआ है, पानी में नहीं, और दूसरा नॉर्मल सिचुएशन है जब बोट को पानी में रख दिए हैं। अब यहाँ देखिए दोनों ही सिचुएशन में हम लोग करेंगे क्या, प्रैक्टिकल करके देख रहे हैं। वो जो पर्सन है एक एंड से दूसरे एंड जाएगा दोनों ही सिचुएशन में, और देखेंगे कि बोट का क्या पोजीशन है, बोट कैसा बिहेव कर रहा है। पहले वाले केस में देखिए, देखिए पर्सन जब जाना शुरू कर रहा है, दूसरे एंड तक जा रहा है, उस केस में बोट कहीं मूव किया, बोट नहीं मूव किया, वहीं का वहीं रुका हुआ है। सेकंड सिचुएशन देखिए, सेकंड सिचुएशन में पर्सन जैसे ही चलना शुरू किया दूसरे एंड की तरफ, देखिए बोट मूव करने लगा, ये बोट मूव कर रहा उसमें नहीं कर रहा। ये दोनों सिचुएशन को हम लोग डिस्कस करते हैं। फर्स्ट वाले सिचुएशन में, सेकंड वाले सिचुएशन में पहले डिस्कस करते हैं। सेकंड वाले सिचुएशन में नीचे में पानी है, यानी ये स्मूथ है बिल्कुल, वो कोई फोर्स नहीं लगा रहा है। लेकिन फर्स्ट वाले सिचुएशन में ग्राउंड है, ग्राउंड रफ है, उस पर क्या लगा रहा है, फ्रिक्शन। यानी कि फर्स्ट वाले सिचुएशन में जो ग्राउंड है बोट को पकड़ लिया, फर्स्ट वाले सिचुएशन में जो ग्राउंड है बोट को पकड़ लिया, ऐसा समझ लीजिए कि पकड़ लिया, पकड़ लिया कहने का मतलब फ्रिक्शन फोर्स लगा रहा है, रफ है वो सरफेस, फ्रिक्शन फोर्स लगा रहा है, पकड़ लिया ग्राउंड, जिसके वजह से बोट कहीं नहीं मूव कर रहा है। आदमी एक एंड से दूसरे एंड तो जा रहा है पर बोट नहीं जा रहा है क्योंकि बोट को पकड़ा हुआ है ग्राउंड। सेकंड सिचुएशन देखिए, सेकंड सिचुएशन में जब पर्सन मूव करना शुरू करता है तो नीचे से पकड़ने वाला कोई नहीं, क्योंकि पानी है, स्मूथ है, कोई पकड़ने वाला नहीं, इसके कारण ये बोट मूव कर गया। ठीक है, ये सिचुएशन को हम लोग अब डायग्राम बना के इसको डिस्कस करते हैं।
देखिए यहाँ पे प्लैंक का वही बोट का जो होगा डायग्राम, वही प्लैंक का डायग्राम होगा, आसान बनाने के लिए ऐसा कर लिए। यहाँ पे देखिए एक प्लैंक लिए हैं, स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है और यहाँ पे रफ सरफेस पे रखा हुआ है। अब देखिए इसको यदि सिस्टम मान लिया जाए इतना दूर को, तो ये सरफेस क्या है स्मूथ, और इसको सिस्टम मान लिया जाए तो रफ। तो रफ क्या लगाता है, फ्रिक्शन फोर्स लगाता है। मतलब कि ये वाला डायग्राम में ये रफ सरफेस जैसे ही हुआ एक एक्सटर्नल फोर्स लग गया, लेकिन इस केस में इन दोनों को सिस्टम मान लिया जाए तो यह स्मूथ सरफेस है, कोई भी फोर्स नहीं लगा रहा है। तो हम लोग पढ़े हैं कि जब सरफेस स्मूथ हो या कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, इस केस में एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा। एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता तो हमको पता है कि सेंटर ऑफ मास जहां है वहीं रहना चाहिए, लेकिन इस केस में रफ है, एक्सटर्नल फोर्स लगेगा। इस केस में एक्सटर्नल फोर्स जीरो नहीं होगा, एक्सटर्नल फोर्स कुछ लगेगा, दस बीस तीस कुछ भी लगेगा, ऐसा मान लीजिए। इसमें जीरो होगा, इसमें लगेगा, इसमें लगेगा, इसका मतलब इस केस में सेंटर ऑफ मास मूव कर जाएगा क्योंकि लग रहा है, लेकिन इस केस में सेंटर ऑफ मास मूव नहीं करना चाहिए। मान लेते हैं कि पर्सन का मास एम है और प्लैंक का मास कैपिटल एम है, ठीक है। अभी इन दोनों का सेंटर ऑफ मास देखा जाए तो प्लैंक का तो सेंटर ये होता है और इसका ये इन दोनों के बीच यहाँ पे सेंटर ऑफ मास पड़ता है। अभी जैसे ही ये आदमी इस एंड से इधर एंड मूव करना शुरू करे तो धीरे धीरे ये प्लैंक पीछे की तरफ मूव करेगा। देखिए यानी इस एंड से इस एंड से इस एंड चला जाए, इस एंड से इस एंड चला जाए तो इसका डायग्राम ये होगा। तो अब देखिए इस एंड चला जाए, लेकिन सेंटर ऑफ मास वहीं रहना चाहिए, मूव नहीं करना चाहिए। अच्छे से देख लीजिए, अभी हम लोग क्या बोले थे कि इस केस में जब सरफेस स्मूथ हो तो कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता। यही क्वेश्चन सिर्फ पूछा जाता है आपसे, रफ सरफेस का नहीं पूछा जाता क्योंकि निकालना ये बहुत आसान है। यहाँ पे देखिए ये स्मूथ सरफेस है तो सेंटर ऑफ मास जहां है वहीं रहना चाहिए, क्योंकि हम लोग पढ़ चुके हैं एक्सटर्नल फोर्स ना लगे तो सेंटर ऑफ मास रेस्ट में रहेगा, कोई भी उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं होना, जहां है वहीं है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही आदमी इस एंड से इस एंड जाता है तो ये जैसे जैसे ये मूव करना, जैसे जैसे मूव करना शुरू करेगा वैसे वैसे पीछे की तरफ मूव करेगा। ये जैसे इस एंड पे पहुंच गया तो सेंटर ऑफ मास देखिए इन दोनों के बीच में था, ये मिड, मिड पॉइंट था और ये पर्सन का था पॉइंट, दोनों के बीच में, यहाँ भी मिड पॉइंट है, ये पर्सन है, इन दोनों के बीच में सेंटर ऑफ मास होगा। देखिए आमने सामने सेंटर ऑफ मास आ गया। तो इस तरह का क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कितना डिस्प्लेस किया, तो यहाँ पे हम लोग ऐसे बोल सकते हैं ये प्लैंक का एंड है, प्लैंक का जो डिस्प्लेसमेंट है ये है, ये प्लैंक डिस्प्लेस किया। यही पूछा जाता है कि प्लैंक कितना डिस्प्लेस किया, बोट कितना किया, वेज कितना किया, यही क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। तो इसको बनाने के लिए यहां पे पहुंच जाइए इस सिचुएशन में। मान लेते हैं कि यही प्लैंक रफ सरफेस पे रखा होता तो ये तो रेस्ट में होता, तो प्लैंक तो कहीं जाना नहीं, इस केस में तो प्लैंक पीछे की तरफ मूव कर रहा है ना, लेकिन इस केस में प्लैंक क्या होता है, रेस्ट में होता। अभी देखिए जब आदमी यहाँ है तो सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पे होगा, लेकिन वही आदमी इस एंड पे पहुँच जाता, जमीन पे रखा हुआ है, अभी जमीन पे रखा हुआ है तो यहाँ पे चला जाए तो सेंटर ऑफ मास कहाँ मूव कर जाएगा। जब आदमी यहाँ था तो यहाँ सेंटर ऑफ मास है, आदमी यहाँ चला गया तो सेंटर ऑफ मास यहाँ हो गया, ठीक, यानी सेंटर ऑफ मास शिफ्ट कर गया। मान लेते हैं कि ये जो शिफ्ट किया वो कितना शिफ्ट किया है, मान लेते हैं वो एक्स शिफ्ट किया है। सेंटर ऑफ मास का जो शिफ्टिंग है वो एक्स शिफ्ट किया, तब जब इसको कहां पे रखे हैं, जमीन पे रखे हैं, रफ सरफेस पे रखे हैं, तब शिफ्ट कर रहा है। सेम सिचुएशन को लाके स्मूथ सरफेस पे रख दें, यदि इस सिचुएशन को लाके स्मूथ सरफेस पे रख दें तो सेंटर ऑफ मास का शिफ्ट कितना है, जीरो, सेंटर ऑफ मास वहीं वहीं है, कोई शिफ्ट नहीं। तो देखिए क्या करना है, जितना सेंटर ऑफ मास शिफ्ट करेगा ग्राउंड पे, जमीन पे, उतना ही प्लैंक पीछे की तरफ मूव कर जाएगा। इसलिए क्योंकि सेंटर ऑफ मास फिर से आमने सामने हो जाना चाहिए। फिर से समझते हैं, सेंटर ऑफ मास मान लेते हैं कि 10 मीटर गया तो इस प्लैंक को पीछे की तरफ कितना हो जाना इस सिचुएशन में, 10 मीटर। यदि ये 10 मीटर गया तो इसको भी 10 मीटर पीछे हो जाना है। तो 10 मीटर जैसे ही पीछे होगा ये सेंटर ऑफ मास फिर से आमने सामने पड़ जाएगा। सेंटर ऑफ मास 10 मीटर गया था और वापस फिर से 10 मीटर पीछे कर लें तो वहीं आ जाएगा, तो वही 10 मीटर ये है। इसका मतलब कि सेंटर ऑफ मास जितना शिफ्ट करेगा रफ सरफेस पे या जमीन पे, उतना ही आपका प्लैंक पीछे की तरफ मूव करेगा। <clears throat> इसको फिर से समझाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो हम लोग को पूछा जाता है ऐसा कि एक आदमी इस एंड से इस एंड गया तो प्लैंक कितना पीछे डिस्प्लेस करेगा, ये चीज पूछा जाता है। तो निकालने का तरीका देखिए कैसे निकालते हैं, एकदम सिंपल। जैसे ये क्वेश्चन आपको है, जैसे ही क्वेश्चन आपसे पूछा इस तरह से यहाँ बनाते हैं। देखिए सिंपल कैसे बनाते हैं क्वेश्चन को। मान लेते हैं इसका लेंथ पूरा कितना है, एल है, ये लेंथ एल है। जैसे आपसे क्वेश्चन पूछा कि स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है, आप तुरंत क्या कीजिए, सिचुएशन को उठा के रख दीजिए रफ सरफेस पे। सबसे पहला काम, आपको डायग्राम नहीं बनाना है, बस समझने के लिए आपको बता रहे हैं एक बार, अगला बार से देखिए कैसे जल्दी बनाएँगे। ये स्मूथ है तो अपने मन से मान लीजिए कि रफ सरफेस पे रख दिए। रफ सरफेस पे रखते ही ये चीज क्या हो गया, रेस्ट में हो गया, अब कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। अब कुछ नहीं, अगला काम कीजिए, displacement of centre of mass आप लिख दीजिए। डिस्प्लेसमेंट ऑफ सेंटर मास, यानी यहाँ से यहाँ जब जाता है तो सेंटर ऑफ मास यहाँ से उठकर यहाँ चला जाता है, कितना डिस्प्लेस करता है, तो displacement of, uh, centre of mass का फॉर्मूला जानते हैं, M one S one M two S two करते जाइए। ये वाला तो रेस्ट में है, बड़ा वाला, ये तो कहीं नहीं जा रहा है प्लैंक, तो यही जा रहा है ना इस एंड से इस एंड, तो एम इंटू इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है, एल, एल लेंथ है तो डिवाइडेड बाय इसका मास और इसका मास, टोटल मास।
ये हो गया डिस्प्लेसमेंट ऑफ सेंटर मास। ये प्लस है, प्लस कहने का मतलब सेंटर ऑफ मास दाहिने साइड में जा रहा है, राइट साइड को जा रहा है। अभी क्या बोले थे, जितना सेंटर ऑफ मास जाएगा, शिफ्ट करेगा, उतना प्लैंक को पीछे कर दीजिए, यानी यही, ये तो हो गया राइट में, centre of mass right side में गया, इसका मतलब सेम यही प्लैंक पीछे हो जाएगा। ये देखिए यही प्लैंक पीछे हो जा रहा है एक्स, इतना ही होगा answer, M L by capital M, ये कैसा हो जाएगा लेफ्ट में, यानी जो आंसर है यही आंसर आ जाएगा। बस ये राइट है, सेंटर ऑफ मास किधर को, राइट को शिफ्ट कर रहा है, तो उतना ही लेफ्ट में क्या शिफ्ट कर जाएगा, ये प्लैंक शिफ्ट कर जाएगा। तो यहाँ ये सब दोबारा नहीं लिखना है आपको, ये लिखना ही नहीं, आपको बस ऐसे लिख देना है, आपको बस कुछ नहीं करना है। आपको क्वेश्चन फटाफट बनाने के लिए सेकंड में बस सेंटर ऑफ मास कितना डिस्प्लेस किया वो निकालिए, जितना आया आंसर, जितना आया उसका माइनस कर देना, यानी कि जितना आया आंसर, ये प्लस आया तो राइट बोलेंगे बस, तो लेफ्ट में हमारा मूव करेगा। सपोज कीजिए आंसर आता माइनस में, ये सपोज कीजिए आंसर आता माइनस में, माइनस में आता तो हम बोलते क्या कि सेंटर ऑफ मास किधर मूव किया, माइनस कहने का मतलब लेफ्ट में, तो प्लैंक किधर मूव करेगा, राइट में, तो बोलेंगे इतना ही किधर मूव करेगा प्लैंक, प्लैंक मूव करेगा राइट में, इतना ही दूरी, कितना, M L by capital M plus small M, ठीक है। अभी यहां पे देखिए यही हो गया एक्स, यही हो गया हमारा X, displacement of plank, plank कितना पीछे गया, जितना सेंटर ऑफ मास आगे गया उतना पीछे सेंटर ऑफ मास आया। अब यहां पे देखिए, सॉरी, जितना सेंटर ऑफ मास आगे गया उतना प्लैंक पीछे आया। अब यहां पे देखिए ये एक्स गया तो ये कितना दूरी हुआ, टोटल एल था लेंथ, तो बोलेंगे पूरा एल था, इस एल में से एक्स घटाएंगे तो एल माइनस एक्स, तो हम बोलेंगे मैन के बारे में, ये तो समझ में आ गया कि प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट, प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट तो समझ में आ गया एक्स है, लेकिन मैन का जो मैन है इसके रिस्पेक्ट में, प्लैंक के रिस्पेक्ट में इस एंड से इस एंड पहुंच गया, तो बोलेंगे कि प्लैंक के रिस्पेक्ट में, प्लैंक के रिस्पेक्ट में, प्लैंक के रिस्पेक्ट में कितना चला, एल चला, लेकिन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में कितना चला, तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में कितना चला, एल माइनस एक्स। इसको भी आप देख लीजिए, समझ लीजिए। एक आदमी जब इस एंड से इस एंड चला गया तो इस, इस प्लैंक पे कितना चला, वो एल चला, तो प्लैंक के रिस्पेक्ट में तो एल चला, लेकिन चूंकि प्लैंक भी तो पीछे चला जा रहा है, इतना पीछे चला गया है, तो जमीन पे कोई खड़ा आदमी देख रहा होगा तो उसको तो इतना ही दिखेगा, एल माइनस एक्स चला, तो बोलेंगे कि ग्राउंड के रिस्पेक्ट में इतना चलता है और प्लैंक के रिस्पेक्ट में इतना चलता है। अब ये हो गया कि हमारा समझने का काम खत्म हो गया। अब हम क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करेंगे। देखिए कितना फास्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बस कुछ नहीं, बस इसको लिखना रहता है, देख लीजिए।
देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है इस तरह का क्वेश्चन, एक आदमी है उसका वजन कितना है 80 केजी और एक बोट है उसका मास कितना है 40 केजी। अब क्वेश्चन में यह है कि ये मैन एक पर्सन है जो इस एंड से इस एंड नहीं जाता है। क्वेश्चन ऐसा दिया हुआ है कि मैन कितना मूव करता है, बस 6 मीटर, बस 6 मीटर ही मूव करता है उस बोट पे। तो कह रहा है कि उतना ही देर में जब यहाँ से यहाँ मूव करे, आपको क्वेश्चन ऐसा दिया हुआ है कि जो मैन है बस 6 मीटर की ओर मूव करता है तो बोट कितना डिस्प्लेस कर जाएगा, बोट का डिस्टेंस कितना कवर करेगा। तो ठीक है, बस कुछ नहीं करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बताए हैं। Displacement of centre of mass, आपको मान लेना है कि बोट क्या है रेस्ट में। आपको क्या मान लेना है शुरू में है कि बोट को पकड़ के कहाँ रख दिए, जमीन पर रख दिए, ग्राउंड पर रख दिए, रेस्ट में ला दिए। यानी कि बोट हमारा कैसा कर देना है रेस्ट में, उसको पकड़ लीजिए। रेस्ट में कहने का मतलब पकड़ लीजिए बोट को, आदमी को वहां वहां भेज दिए। तो डिस्प्लेसमेंट वहां नहीं भेजना है, कितना दूर तक भेजना है, 6 मीटर। तो displacement of centre of mass M one S one eighty into six, boat का तो कुछ डिस्प्लेसमेंट नहीं, तो रेस्ट ही में है, उसको पकड़ ही लिए, रोक दिए हम लोग। Divided by total mass 80 plus 40 4। अब देखिए centre of mass, centre of mass का डिस्प्लेसमेंट कितना है 4 मीटर, प्लस में है नाइन साइड, तो बोट किधर जाएगा पीछे की तरफ, तो ये राइट को है, यानी कि हमारा बोट जाएगा लेफ्ट, लेफ्ट में कितना जाएगा यही जाएगा, इतना ही 4 मीटर। तो आपको कुछ इतना आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं, आपको समझाने के लिए इतना बार बार लिख रहे हैं, बस कुछ नहीं, यहीं से आपको आंसर देख लेना है। आपसे क्वेश्चन था, फिर से रिपीट करते हैं, कह रहा है कि कोई आदमी 6 मीटर चलता है तो बोट कितना पीछे की ओर डिस्प्लेस करेगा, ये कितना मूव करे, पीछे करेगा आगे करेगा, जितना भी करे। तो हम लोग यहाँ से लिखेंगे displacement of centre of mass, ये दाहिने को जा रहा है तो सब कुछ लिखे तो प्लस में आया आंसर 4। प्लस कहने का मतलब सेंटर ऑफ मास डिस्प्लेस करके किधर गए राइट को, यानी बोट जाएगा लेफ्ट को, कितना उतना ही 4 मीटर ही जाएगा लेकिन लेफ्ट को। ये आंसर हो गया, देख लीजिए समझ लीजिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन है जिसमें एक प्लैंक दिया हुआ है, प्लैंक का मास दिया हुआ 90 केजी और 4 मीटर है पूरा का पूरा इसका लेंथ। 3 आदमी है, ए बी सी सबका नाम है, इसका मास दिया हुआ 40 50 60। अब क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि ए और सी ये दोनों इंटरचेंज करता है पोजीशन, कहने का मतलब ए चलकर यहाँ पहुंच गया और सी चलकर यहाँ पहुंच गया, बी नहीं कहीं चला, ये रेस्ट में है, ये कहीं नहीं चल रहा है, ये वहीं का वहीं है, ए बस यहाँ गया है और सी यहाँ गया है। A and C interchange their position, find the displacement of B. अब यहाँ पे देखिए बी तो यहीं पे खड़ा है चुपचाप, ये कहीं मूव नहीं कर रहा है, यानी इसका मतलब ये जो प्लैंक है, ये प्लैंक जिधर भी मूव करे, लेफ्ट को जाए या राइट को जाए, यदि लेफ्ट को ही गया तो प्लैंक के साथ साथ आदमी भी चला जाएगा, क्योंकि प्लैंक तो मूव कर, ये आदमी तो रेस्ट में है, मूव नहीं कर रहा है, वो चुपचाप खड़ा है प्लैंक पे। इसका मतलब प्लैंक जितना डिस्प्लेस करेगा उतना ही डिस्प्लेसमेंट इसका भी आएगा। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि इसका डिस्प्लेसमेंट बी का, तो हम लोग प्लैंक का निकालेंगे। निकालने का तरीका सबसे अच्छा हम जानते हैं, इसको पकड़ के रोक लीजिए, इसको पकड़ लीजिए, जिसको हमको पूछना है उसको क्या करिए, उसको पकड़ के रेस्ट में कर लेना है, उसको ग्राउंड पे रख लेना है, जमीन पे रख लेना है। अब इस केस में displacement of centre of mass फट से लिख दीजिए, इसको, इसको तो रेस्ट में कर लिया, अब इसको जाने दीजिए, ये इधर से इधर गया, कितना दूर चला, चार मीटर लेंथ है, यहां से यहाँ गया फोर्टी इंटू फोर, ठीक। इसका तो कुछ नहीं लिखा है, इसका तो जीरो ही है। इसको देखिए, इसको इधर से इधर आता है, लेफ्ट साइड में आ रहा है तो माइनस लिखिए, सिक्सटी इंटू कितना चला, वो भी फोर ही चला जितना लेंथ है, डिवाइडेड बाय टोटल मास, ये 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 और ये टोटल मास लिखा जाता है, कितना हो गया ninety ninety one eighty sixty two forty, ये टोटल मास हो गया। अब यहाँ पे कितना हो गया, फोर कॉमन, फोर्टी माइनस ये हो गया minus twenty into four, eighty हो गया, यानी हो गया माइनस वन बाई थ्री। ये centre of mass, centre of mass का माइनस आया, माइनस कहने का मतलब लेफ्ट, माइनस कहने का मतलब लेफ्ट में, ये प्लैंक लेफ्ट में जा रहा है, sorry sorry centre of mass, centre of mass, ये सेंटर ऑफ मास लेफ्ट में आया, प्लैंक किधर जाएगा उल्टा राइट में, तो हम बोलेंगे displacement of, displacement of plank plus, plank के साथ साथ ये बी भी है, प्लैंक प्लस बी, ये कितना होगा, ये माइनस है तो कैसा होगा, प्लस में हो जाएगा, प्लस वन बाई थ्री, यानी किधर की तरफ, राइट में होगा। फिर से देखिए, आपको बस कुछ नहीं करना है, बस ये वाला स्टेप, ये स्टेप आपको सही सही लिखना है और आपका आंसर तुरंत आएगा, टाइम ही नहीं लगेगा। देखिए यहाँ फिर से समझ लेते हैं, ये 40 केजी वाला दाहिने साइड को गया तो फोर लिखें, 60 केजी वाला लेफ्ट को आया तो माइनस के साथ लिखें, जब सॉल्व किया तो माइनस वन बाई थ्री आया। माइनस वन, वन बाई थ्री किसका आएगा, सेंटर ऑफ मास का डिस्प्लेसमेंट। तो पढ़े थे जितना आता है उसका उल्टा कर देना है, ये माइनस आया तो प्लस कर देंगे, यानी कि राइट को, ये लेफ्ट था तो राइट को प्लैंक गया, तो प्लैंक जितना जाएगा उतना ही तो आदमी भी जाएगा, क्योंकि उसी के ऊपर खड़ा है वो चुपचाप, यानी प्लैंक प्लस बी ये दोनों मूव राइट को करेगा वन बाई थ्री। अब देखिए इस क्वेश्चन में और भी हो, दस आदमी हो, बीस आदमी हो, सब मूव करना शुरू करें तो कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे लिखते जाना है। एक आदमी का displacement M one S one, M two S two, M three S three और टोटल मास से भाग देंगे, बस जो आंसर आएगा आपका स्पीड आ जाए, उस पर प्रैक्टिस हो जाए, तो जो आंसर आएगा वहीं से आंसर बोल देंगे, आगे जाना नहीं है। माइनस है प्लस में वन बाई थ्री, माइनस में तो लेफ्ट तो प्लस में तो राइट। तो ये वाला स्टेप आपको लिखने का जरूरत नहीं है, आपको समझाने के लिए हम सिर्फ लिखे हैं।
ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन एक एस सी वर्मा में है और कई जगह पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये वेज है, ये स्मूथ सरफेस है, इस ब्लॉक को छोड़ दिया जाए, ब्लॉक का इस दोनों का मास दिया हुआ, वेज का दिया हुआ है कितना, टेन, टेन एम और इसका एम दिया हुआ है, तो इसको छोड़ दिया जाए नीचे गिरेगा और ये जो वेज है राइट को जाएगा, डिस्प्लेस करेगा। तो पूछा कितना डिस्प्लेसमेंट होगा जब वो गिर जाएगा, तो कुछ नहीं करना है, जैसे हम लोग अभी किए थे प्लैंक वाले बोट वाले क्वेश्चन में, इसको क्या किए थे, पकड़ लिए थे, रोक दिए थे, बस इसको वेज को भी पकड़ लीजिए, रेस्ट में कर दीजिए, ये रुक गया, इसको जाने दीजिए, नीचे गिरेगा। जैसे वो नीचे गिर कर आएगा तो displacement of centre of mass, सबसे पहला काम डिस्प्लेसमेंट लिख देना का। तो ये बड़ा वाला तो कहीं मूव नहीं कर रहा है, इसको तो पकड़ लिए, इसको तो रेस्ट ही में कर दिए हैं, नीचे गिरेंगे, नीचे गिरेगा तो ये कितना दूर डिस्प्लेस करेगा, इतना ही दूर ना, ये जो पॉइंट यहाँ था यहाँ से यहाँ गया, इतना ही डिस्प्लेसमेंट है, तो माइनस में लेकिन है क्योंकि ये लेफ्ट को जा रहा है ना, नीचे गिर रहा है, लेफ्ट साइड में जा रहा है, तो माइनस में M into S, M into S कितना 2.2 डिवाइडेड बाय टोटल मास, इन दोनों का मास 10 और 1 11, ये कितना हो गया, एम से एम गया 0.2, यानी माइनस 0.2। ये हो गया किसका, माइनस में किसका आंसर आया है, centre of mass. Centre of mass किधर जा रहा है, लेफ्ट में जा रहा है, तो वेज कितना जाएगा, राइट में, वेज जाएगा राइट साइड में, और इतना ही 0.2, ये माइनस आया तो ये हो गया प्लस में आंसर। तो बस इतना ही वेज जाएगा। अब इसको चाहे तो डायग्राम में बना सकते हैं ऐसे, ये था अभी का सिचुएशन और ये बाद का सिचुएशन ऐसा, पहले यहाँ पे था ब्लॉक, अभी ब्लॉक यहाँ गिर गया, तो वेज जो मूव करेगा इतना मूव करेगा, ये जो निकला हुआ है 0.2। फिर से देख लीजिए, नहीं समझ में आया हो तो कुछ नहीं, इसको गिरने दीजिए, इसको रोक लीजिए, displacement of centre of mass लिखिए, लेफ्ट को जा रहा है तो माइनस लगाइए, राइट को जाता तो प्लस लगाते, ये माइनस हुआ, एम इंटू एस कितना दूर गया, इतना दूर गया पूरा का पूरा, और मास टोटल लिखिए, आंसर आ गया, ये माइनस आ गया किसका, सेंटर ऑफ मास का। उल्टा कर दीजिए, जितना आया तो माइनस का प्लस में कर दीजिए, इतना हो गया वेज का डिस्प्लेसमेंट। बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन हो गया। कभी-कभी ऐसे करके क्वेश्चन होता है कि प्लैंक है या बोट है, एक एंड से दूसरे एंड पर्सन गया तो बोट तो खिसक गया पीछे की तरफ, सेंटर ऑफ मास भी खिसका क्या? नहीं, सेंटर ऑफ मास वहीं का वहीं रहेगा, उसका मूवमेंट नहीं होगा, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स ना लगे तो सेंटर ऑफ मास रेस्ट में रहता है। इसका ध्यान रखिएगा। एक दो क्वेश्चन करते हैं ताकि क्लियर हो जाए कि जो हम पढ़ाए हैं उससे आपका क्वेश्चन बन रहा है कि नहीं, और ज़्यादा देर नहीं होना चाहिए, एक लाइन में बन जाना चाहिए, क्योंकि बार बार समझा रहे हैं आपको, वो हम आपको समझाने के लिए दो तीन लाइन लिख देते हैं, बस एक ही लाइन में आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे एक क्वेश्चन हम लोग करते हैं IIT एडवांस 2017 का क्वेश्चन। और देखिए ये क्वेश्चन इतना कॉम्प्लिकेटेड मैनर में इसको सॉल्यूशन दिया गया है सब जगह पे। आप देखिएगा इसको एक लाइन में कैसे सॉल्व करते हैं। बोर्ड पे देखिए क्वेश्चन।
ठीक है, इस क्वेश्चन में बोला है कि एक पार्टिकल को छोड़ दिया जाए, नीचे गिरेगा तो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, इस ब्लॉक का या वेज का डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, या स्मूथ है। क्या बोले थे कि ऐसे क्वेश्चन में इसको रेस्ट मान लीजिए, पकड़ लीजिए, इसको गिरने दीजिए। Displacement of centre of mass आप पहले लिखिए, डिस्प्लेसमेंट ये तो रेस्ट में है, इसका कितना हो जाएगा एम इंटू, जब यहाँ से गिर कर गया तो हमको एक्स कोऑर्डिनेट, आपसे क्वेश्चन पूछा था कि displacement in x direction, x coordinate पूछ रहा है, यानी कि ये वाला डिस्प्लेसमेंट कितना लिखेंगे, R divided by M plus M. ये हो गया सेंटर ऑफ मास का, तो वेज का या ब्लॉक का, ब्लॉक का इसी का उल्टा हो जाएगा minus displacement M R by capital M. तो आपसे पूछा था कि एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा इस ब्लॉक का, तो यहां से डिस्प्लेस करके ये माइनस है ना लेफ्ट को जाएगा, यानी जितना जाएगा वही एक्स कोऑर्डिनेट होगा, बस माइनस में, यही आंसर हो गया। तो देख लीजिए IIT एडवांस का क्वेश्चन है 2017 का, फिर भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, एक बार कमांड हो गया तो। अभी हम लोग दूसरा क्वेश्चन भी करेंगे। ठीक है, हम लोग एक नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ओलंपियाड 2009 का क्वेश्चन है। इसको वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई कर सकते हैं। क्वेश्चन में ये बोला गया है कि 55 केजी का मैन इसके पास चला जाए, यहाँ पे चला जाए, तो बोट कितना डिस्प्लेस करेगा। ठीक है, वैसे ही काम करते हैं। बोट को क्या कर लेना है, सबसे पहला काम रेस्ट में कर देना है, पकड़ ले, बोट को पकड़ के ग्राउंड पे रख देना है, यानी पकड़ लेना उसको रेस्ट में कर देना है, और डायरेक्ट लिखना एक ही बार में displacement of centre of mass. ये इधर गया, ये तो गया नहीं कहीं तो इसको नहीं लिखाएगा, ये इधर गया 55 इंटू कितना चला 3 मीटर डिवाइडेड बाय, ये तो कहीं नहीं चला, बाकी सब तो रुका हुआ है, टोटल मास इतना इतना इतना, ये कितना हो गया 120 220, कितना से कटा 4, 3 बाई 4। ये हो गया सेंटर ऑफ मास का डिस्प्लेसमेंट। तो बोट क्या होगा इसका उल्टा, ये प्लस आया है तो माइनस में, तो इतना ही लेफ्ट में जाएगा बोट, और आंसर हो गया लेफ्ट में जाएगा 0.75, 3 बाई 4 मतलब 0.75। ये राइट में आंसर आया था, सेंटर ऑफ मास राइट को गया तो बोट लेफ्ट को जाएगा, इसका आंसर हो गया बी। एक और क्वेश्चन देखिए, ये मेडिकल में पूछा हुआ है, ए आई पी एम टी में 2012 में पूछा है। देखिए क्वेश्चन पढ़ के, बिल्कुल अभी जो ओलंपियाड वाला किए थे उसी टाइप का है, पर इसमें कुछ और पूछा है। देखिए लास्ट में क्या पूछा है, कह रहा है कि बोट पानी में अभी भी है, centre of mass of the system shift, कह रहा है कि पूरे सिस्टम का, यानी कि आदमी दोनों का और बोट को ले लें तो पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कितना से शिफ्ट किया। अभी पढ़े थे पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कहीं नहीं शिफ्ट करेगा, वहीं रहेगा। चूंकि सेंटर ऑफ मास वहीं रहता है इसीलिए बोट को खिसक कर पीछे आना पड़ता है। सेंटर ऑफ मास वहीं रहने के लिए ही बोट को पीछे आना पड़ता है। तो इसमें पूछा था कि सेंटर ऑफ मास कितना शिफ्ट करेगा तो जीरो, और पूछता कि बोट कितना शिफ्ट करेगा तो अभी वाले जो आंसर निकाले थे 0.75 वो होता है आंसर।
ठीक है, एक और क्वेश्चन करते हैं। ये मेडिकल का किसी एग्जाम का पूछा हुआ है। इसको वीडियो पॉज करके पहले खुद से सॉल्व कीजिए, यदि कुछ सीख पाए हैं इतना देर में तो आप खुद से ट्राई कीजिए। क्वेश्चन में ये बोला गया है एक आदमी है जो इतना वेलोसिटी से चल रहा है, कितना सेकंड के लिए चला है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में बोल रहा है कि <clears throat> 4 second के लिए जब चला हो तो डिस्प्लेसमेंट रिलेटिव टू ग्राउंड इसका जमीन के रिस्पेक्ट में कितना होगा। तो याद कीजिए प्लैंक वाला क्वेश्चन किए थे, प्लैंक पीछे चलता था एक्स या फिर बोट चलता था पीछे एक्स, तो आदमी छदो आगे चलता था एल माइनस एक्स, जितना लेंथ है उसमें से कुछ घट जाता था। इस एंड से इस एंड आदमी आता था तो प्लैंक के रिस्पेक्ट में एल चलता था, याद कीजिए अभी कुछ देर पहले किए थे, तो प्लैंक के रिस्पेक्ट में तो एल चला, लेकिन चूंकि प्लैंक पीछे चला गया है तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में कितना चला, एल माइनस एक्स, और ये प्लैंक कितना पीछे चला था, एक्स गया था। उसी टाइप का एक क्वेश्चन है कि ये जो आदमी है वेलोसिटी इतना से 4 सेकेंड तक चलता है, 4 सेकेंड तक चलता है तो कितना दूरी तय करेगा। यहाँ पे, यहाँ भी इसको मिटाइए, ये चलकर 4 सेकेंड में कितना चलेगा, एक्स डिस्टेंस तो तय करेगा 4 मीटर, क्योंकि वेलोसिटी कितना 1 मीटर पर सेकेंड, इसलिए डिस्प्लेसमेंट बराबर we into T करते हैं, तो we velocity 1 और टाइम है 4, तो 4 मीटर चला जाएगा। तो ये 4 मीटर चला किसके रिस्पेक्ट में, ये तो चला प्लैंक्स के रिस्पेक्ट में, ये ट्रॉली, इसका नाम ट्रॉली दीजिए, प्लैंक्स दीजिए, सब सेम ही है। तो कह रहा है कि आदमी 4 मीटर चलता है किसके रिस्पेक्ट में, वो चलता है ट्रॉली के रिस्पेक्ट में, लेकिन पूछा है क्वेश्चन में किसके, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, find displacement relative to ground. ठीक है, क्वेश्चन शुरू करते हैं। सबसे पहले तो काम किए, इसको रेस्ट में इसको पकड़ लिए, ये 4 मीटर चला तो displacement of centre of mass, यही काम करते हैं डिस्प्लेसमेंट। ये कितना चला, eighty into four, eighty into four divided by total mass, 400, 320 और 80, 100, 0.8, हटाना 0.8, ये तो हो गया प्लस में आंसर, ये सेंटर ऑफ मास गया प्लस राइट को, तो लेफ्ट को बोट जाएगा, ट्रॉली जाएगा लेफ्ट को, बोलेंगे ट्रॉली लेफ्ट को गया कितना, 0.8 मीटर। अब ये ट्रॉली चला गया लेफ्ट को, ये चीज चाहे तो डायग्राम ऐसे बना सकते हैं, ये लेफ्ट को चला गया इतना एक्स, और ये आदमी आगे की तरफ 4 चला था, तो ये हो गया 4 माइनस एक्स, 4 तो चला था इसके रिस्पेक्ट में ना, लेकिन चूंकि पीछे चला गया तो 4 माइनस एक्स, तो हम बोलेंगे कि आदमी जो है <clears throat> with respect to ground, man with respect to ground वो कितना चला, 4 माइनस एक्स, यानी 4 माइनस 0.8, 3.2, आंसर हो गया इसका सी।
देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, बहुत इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आपको समझने में लग रहा है, जब बनाने लगेंगे एक लाइन में बनेगा, बस इतना ही काम आपको करना है, सब कुछ नहीं इतना करना है। सेंटर ऑफ मास कितना मूव किया, 0.8, ये इसका मतलब बोट जो है ट्रॉली है पीछे चला गया इतना 0.8, ऊपर चला था कितना 4 मीटर, उसमें से ये घटा लीजिए, 0.8 वाले को घटाइए 4 में से, तो जो बच गया वो आंसर हो गया। आपसे पूछता है कि उसके रिस्पेक्ट में कितना चला, बोट कितना चला, तो बोट पीछे की तरफ चला, इतना आंसर होता बोट या ट्रॉली। आपसे पूछता है कि प्लैंक्स या बोट के रिस्पेक्ट में आदमी कितना चला, तो 4 मीटर चला। ये तीनों तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये पूछा जा सकता है, ये, ये फिर से बता देते हैं तीनों का। ये हो गया प्लैंक के रिस्पेक्ट में, ये हो गया ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, और ये जो एक्स है वो प्लैंक्स का मूवमेंट है पीछे की तरफ कितना हुआ। ठीक है, तो अभी हम लोग प्लैंक, बोट, वेज का जितना क्वेश्चन होगा आपको जैसे बताएं करके देखिएगा, आराम से हर क्वेश्चन आपसे हो जाएगा। अब जाते हैं तो एक कॉन्सेप्ट और आपको बता देते हैं। एक मेडिकल में क्वेश्चन है जो बहुत लड़का, बहुत लोगों को डाउट होता है, हमसे काफ़ी लोग डाउट क्लियर कराने के लिए उसको बार बार पूछते ही रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए करते हैं, वो क्वेश्चन जो मेडिकल का था इस टाइप का था, एक स्फेयर था, एक दूसरा सा स्फेयर है बड़ा सा, इसका मास m और रेडियस r, इसका मास फाइव एम और रेडियस टू आर है। दोनों का जो सेंटर है उसका बीच का डिस्टेंस है ट्वेल्व आर. अब आपस में ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण दोनों आके टकराता है, तो पूछा जाता है कि ये कहाँ पे जा कितना मूव करेगा, डिस्प्लेस कर जाएगा बिफोर कोलिजन, यानी टकराने से पहले कितना मूव करेगा, इसका डिस्प्लेसमेंट चाहिए, ऐसा क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए इसको बनाने के लिए तरीका आपको बड़ा सिंपल बताते हैं। जब भी ये दोनों ब्लॉक टकराएगा, ये बड़ा बड़ा सा ब्लॉक है, तो जब भी कोई दो ब्लॉक टकराएगा तो इसका सरफेस टकराएगा। ये पॉइंट होता है, यदि छोटा पॉइंट होता तो डायरेक्ट सेंटर ऑफ मास पे टकराता, लेकिन ये बड़ा सा पॉइंट है तो कहाँ पे टकराएगा, सरफेस पे। यानी कि दोनों का ये जो कॉन्टेक्ट वाला पॉइंट है वो एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आएगा। जब कोलिजन, जब कोलाइड करेगा उस समय दोनों का ये और ये पॉइंट आमने सामने आ जाएगा, टकराएगा तब। तो अब मान लीजिए पूरा का पूरा मास को यहीं मान लीजिए और इस पूरे मास को यहाँ पे मान लीजिए। अब इसका एक डायग्राम बना लीजिए, इसके नीचे में यहाँ डायग्राम बना लीजिए और इसके नीचे में डायग्राम बना लीजिए। इसका मास एम, इसका मास फाइव एम। अब ये डिस्टेंस बता दीजिए कितना हुआ आप, तो ये था ट्वेल्व आर, ये आर और ये टू आर, टू आर है रेडियस, टू आर और आर को घटाएंगे इसमें से तो नाइन, थ्री आर हो गया, तो नाइन आर हो गया, पूरा डिस्टेंस हो गया नाइन आर. इसका सेंटर ऑफ मास कहीं होगा, कहाँ पे टकराएगा, ये दोनों जाकर सेंटर ऑफ मास पे टकराएगा। हम लोग को पता होता है एक्सटर्नल फोर्स ना लगे तो सेंटर ऑफ मास मूव नहीं करता, तो वहीं पे आकर टकराएगा दोनों। तो सेंटर ऑफ मास पे टकराएगा तो हमको पूछ रहा है कि छोटा वाला कितना चला, तो छोटा वाला जो चला इस दूरी को आप एक्स वन बोल लीजिए, एक्स वन का फॉर्मूला होता है सेंटर ऑफ मास में, ये वाला दूरी चाहिए तो ये मास लिखिए five M into total distance divided by इन दोनों को ऐड कीजिए सिक्स एम।
सेवन पॉइंट फाइव आर. कितना मूव किया ये वाला, ये जो है छोटा वाला सेवन पॉइंट फाइव आर, यानी कि ये जो ब्लॉक है जब टकराने वाला होगा सेंटर ऑफ मास पे जाके तो ये कितना मूव करेगा, सेवन पॉइंट फाइव आर। तो ये सिंपल है। अब ऐसा कितना भी क्वेश्चन रहे आपको, किसी भी शेप का रहे, यही नहीं किसी भी शेप का रहे, छोटा रहे ये इस टाइप का शेप का रहे, ये दोनों टकराएगा तो पूरे मास को यहाँ लाइए, इस पूरे मास को यहाँ लाइए, इसका पॉइंट बना लीजिए, दोनों कहाँ पे टकराएगा, सेंटर ऑफ मास पे टकराएगा, बस ये डिस्टेंस लिख दीजिए। एक सिंपल आराम से एक लाइन में बनने वाला पॉइंट हो गया। ठीक है, इस तरह का कॉन्सेप्ट पूरे Physics में भरा हुआ है, चाहे आप Current Electricity लीजिए, ऑप्टिक्स लीजिए, Rotation लीजिए जिसको टफ माना जाता है, सब में ट्रिकी होता है क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है। अभी पुराने ज़माना में जब हम लोग डेरिवेट, डेरिवेशन कर करके सॉल्व करते थे, एक एक पेज, डेढ़ डेढ़ पेज, उतना जाने की जरूरत नहीं है और ना ही टाइम है। एग्जाम में दो से ढाई मिनट में क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, इतना टाइम नहीं होता है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि तभी टाइम नहीं होता तो कैसे सॉल्व करेंगे, टॉपर लोग कैसे करता है, तो टॉपर लोग भी बिल्कुल इतना फास्ट करता है और उन लोग को बिल्कुल ट्रिक पता होता है कैसे काम करे। आप लोग को नहीं पता है तो आप फिर रेस में पीछे हैं। तो ठीक है, आप लोग एनालिसिस कीजिए, हम लोग बताते रहेंगे टाइम टू टाइम कि कैसे सॉल्व करना है क्वेश्चन। और आप लोग यदि वीडियो मेरा देख रहे हैं तो मेरा एक काम कीजिएगा, आप खुद से आज रूम में बैठ के आप सोचिए कि क्या आप सही में मेडिकल और इंजीनियरिंग का प्रिपरेशन कर रहे हैं। सही में बोलने का मतलब आप एनालाइज कीजिए कि आपका डायरेक्शन सही है, क्वेश्चन बनता है, प्रॉपर वे में बन रहा है, क्या आप डिजर्व करते हैं। आपका आंसर आना चाहिए यस में, नहीं आ रहा है तो जल्दी सुधारिए, नहीं तो पेरेंट्स का पैसा और आपका टाइम दोनों बर्बाद होगा। बाकी समझदार के लिए सारा काफ़ी है, अच्छे से कीजिए काम। Bye bye, take care.